दब्लैकल फिल्म की कहानी चारली नाम के एक ऐसे सकसी है जो कि एक आफिस वरकर था एक दिन वो अपने आफिस में अकेले नाइट सिफ्ट पर होता है वो हमें अपने हाथों को प्रिंटर के बटन पर जोर-जोर से मारते हुए दिखता है उसके इस हाव-खाव से हमें पता च दर असल उस printing machine से जो paper बाहर आया था उस पर एक black circle printed होता है उसे लगता है कि printing machine ढंक से work नहीं कर रही है उस printed paper को side में रखकर printing machine को check करता है पर सभी कुछ सही पाकर काफी हरान होता है coffee picker जब वो cup को उसी printed paper पर रखता है तो उसे feel होता है कि वो cup paper से होकर printer के अंदर चला गया है यह देखकर वो काफी surprise होता है फिर वो डरते हुए उस black hole के अंदर अपना हाट डालकर cup को बाहा निकालता है यह सब तीजे देखकर चारली काफी सौक्ड है इसलिए वो अस confirm करने क के लिए उस paper को उठाकर डरते हुए अपने हाथ को दुबारा उसमें डालता है और पिछली बार की तरह ही उसका पूरा हाथ उस black hole के अंदर चला जाता है चारली के माइन में एक आइडिया आता है वो सोचता है कि अपने इस invention से वो काफी कुछ कर सकता है इसलिए वो इन्वेंसन से क्या क्या कर सकता है तव युसकी नज़र लॉकर रूम के उपर जाता है उस black hole की help से वो लॉकर रूम का gate खुलकर अंदर पर तीजोरी के पास जाता है और तीजोरी के गेट पर उस printed paper को चिपका देता है फिर उसके अंदर अपना हाथ डालकर तीजोरी में र वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना तो मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो और एक नई एक्स्प्लेनेशन के साथ बिल देन टेक केर और बाए